नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक बार हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। मेरा नाम इंजीनियर मुकेश कुमार झा है और आप देख रहे हैं वास्तु विज्ञान एवं भवन निर्माण। bedroom की इस कड़ी में आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं ईशान कोण के शयन कक्ष यानी कि North-East के bedroom के बारे में। North-East का जो bedroom है वो शुभ फलदायी है या अशुभ फलदायी है? अगर शुभ फलदायी है तो कैसे है, ये हम लोग साइंस के हिसाब से समझेंगे, और अशुभ फलदायी है तो कैसे है और इसका वास्तु remedy क्या है या वास्तु निवारण क्या है। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। हम लोग सभी जानते हैं कि ईशान कोण कोना जो है उत्तर और पूर्व का कोना है। साइंस के हिसाब से इसका क्या महत्व है और प्रभाव है आज हम लोग समझेंगे। हम लोग सभी जानते हैं कि हमारा शरीर एक मैग्नेट है, अर्थ एक मैग्नेट है। हमारे वास्तु के हिसाब से हम जो मकान बनाते हैं, भवन बनाते हैं, उसमें भी मैग्नेटिक एलिमेंट होता है। क्योंकि अर्थ एक मैग्नेट है, हमारी पृथ्वी खुद एक मैग्नेट है और उत्तरी गोलार्ध में उत्तर से दक्षिण की तरफ मैग्नेटिक किरणें आती हैं, जिसके वजह से उत्तर का जो दिशा है वो बहुत ही पॉजिटिव माना जाता है, सकारात्मक माना जाता है। तो उत्तर पूर्व का ये जो कोना है जिसमें पृथ्वी की मैग्नेटिक यानी कि चुंबकीय सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। क्यों मिलती है? क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में मैग्नेटिक लाइंस की दिशा उत्तर से दक्षिण की तरफ होती है। उत्तरी गोलार्ध जिसमें हम भारत की बात कर रहे हैं, दक्षिणी गोलार्ध जैसे न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इस पर मैं वीडियो बनाऊंगा और उस पर हम लोग बाद में आएंगे। मैग्नेटिक ऊर्जा के कारण यहाँ रहने से कंसंट्रेशन बढ़ता है, एकाग्रता मिलती है। इसलिए बच्चों का स्टडी रूम या पूजा रूम या बुजुर्गों का कमरा यहाँ हम लोग बनवा सकते हैं या बनाते हैं। पर चूंकि पंच तत्व में जल तत्व का ये स्थान है, हम लोग सभी जानते हैं कि हर हर सामान, हर जो मकान है वो पंच तत्व क्षिति जल पावक गगन समीरा से बना हुआ है और जल तत्व का ये स्थान है। इसलिए यहाँ पर नए कपल अगर रहते हैं तो उनमें जो एक फायर एलिमेंट होता है, ऊर्जा होता है, वो ठंडा पड़ जाता है, उनकी ऊर्जा का नाश हो जाता है और वैवाहिक जीवन पर बहुत ही प्रतिकूल असर पड़ता है। संतान प्राप्ति में परेशानियां आती हैं। इसलिए कपल bedroom यहाँ नहीं रखना चाहिए, अन्यथा उन पति और पत्नी में छोटे मोटे बातों पर झगड़ा और विवाद हो सकता है।
जल तत्व के कारण लड़कियों को शारीरिक प्रॉब्लम हो सकती है। हम लोग सभी जानते हैं कि लड़कियों में एक फायर, फायर एलिमेंट होता है और यहाँ पर जल जो है उस फायर को बुझा देगा, शारीरिक प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, बहुत ज्यादा उनको मैग्नेटिक एनर्जी यहाँ रहने से मिलेगी, जिस मैग्नेटिक एनर्जी के वजह से साइंस के हिसाब से उनमें शारीरिक प्रॉब्लम होगा, प्रेगनेंसी प्रॉब्लम हो सकता है और इस वजह से उनकी शादी भी टूट सकती है। अब ईशान कोने का महत्व तो हम लोग साइंस के हिसाब से और देख लेते हैं। हमारी पृथ्वी जो है में एक ग्रेविटेशनल फील्ड है, जिसके वजह से दूसरे आसपास के ग्रहों को अपने तरफ ग्रेविटेशनल फील्ड में आकर्षित करती है। और उत्तर पूर्व का ये जो कॉर्नर है, ये जो हमारे पास के बृहस्पति ग्रह हैं, जो कि ग्रहों में गुरु माने जाते हैं, उसका स्थान है, उसका जो गुरुत्वाकर्षण बल है ये उत्तर पूर्व दिशा में काम करता है, जिसके कारण यहाँ रहने से लोग बहुत ही आकर्षित और मनोहर बनते हैं। बृहस्पति ग्रह का असर से लोग बहुत ही पर्सनैलिटी उसकी उनकी निखर के आ जाती है, जिसके कारण यहाँ रहने वाले लोग उच्च शिक्षा प्राप्त करते हैं, काफी धार्मिक विचार के होते हैं, काफी तार्किक भी होते हैं और उदारवादी भी होते हैं। यहाँ ज्यादा दिनों तक रहने से लोगों का इस जगह से जुड़ाव हो जाता है, मन ही मन उनमें शिथिलता आने लगती है और वो कहीं बाहर नहीं जाना चाहते हैं। इसलिए जो बच्चे जॉब या उच्च शिक्षा के लिए बाहर जाना चाहते हैं उनको ये कमरा नहीं देना चाहिए, क्योंकि ये कमरा उनको अपने बाहर जाने से रोकता है। कुंवारी लड़कियों का यहाँ रहने से शिथिलता आती है, उनके शादी में भी देरी हो सकती है, क्योंकि ये कमरा उनको यहाँ बांध के रखता है। अगर शादी हो भी गई तो शादी होने के बाद क्या होगा, उनका ससुराल में मन नहीं लगेगा और बार-बार मैके के उसी कमरे में, जो कि उत्तर पूर्व में कमरे में वो कुंवारी में रहती थी, वापस आना चाहेंगी और उनमें सिंगल रहने की टेंडेंसी होगी। सिंगल जब रहने की टेंडेंसी होगी तो सिंगल मदर रहना चाहेंगी और उनमें डिवोर्स करने की प्रवृत्ति बढ़ेगी। तो उत्तर पूर्व का कॉर्नर ये, ये प्रभाव डालता है लड़कियों पर। अब हम लोग इसको धर्म के हिसाब से भी समझते हैं। हमारे पूर्वज इतने इंटेलिजेंट थे कि उन्होंने साइंस को धर्म से जोड़ दिया, क्योंकि हमें याद करने में आसानी हो।
यहाँ देवों के देव महादेव हैं, उनका स्थान माना जाता है, जिनके होने के कारण यहाँ रहने वाले सादगी, उच्च विचार वाले होते हैं और उनका आध्यात्मिक विकास होता है। ये स्थान इसलिए दूषित होने से सर्वनाश का भी कारण बन सकता है, क्योंकि भगवान शंकर जो है विनाश के भी देवता माने जाते हैं। तो ये स्थान अगर दूषित हो गया या अगर शौचालय बन गया तो ये सर्वनाश का भी कारण बन सकता है। यहाँ रहने वाले, इसलिए यहाँ रहने वाले में सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, थोड़ा सा अहंकार आ जाता है और इसलिए वो बात बात पर आर्गुमेंट करते हैं, दूसरे से गुस्सा या झगड़ा करने लगते हैं। तो यहाँ रहने वाले लोग जो है उस एनर्जी को, जो मैग्नेटिक एनर्जी है जिसको कि धर्म से जोड़ा गया है, वो सहन नहीं कर पाते हैं, पचा नहीं पाते हैं और उनमें गुस्सा, झगड़ा, अहंकार आना शुरू हो जाता है। धर्म के हिसाब से माना गया है कि ये स्थान संतान लक्ष्मी, जो कि अष्ट लक्ष्मी की ही रूप है, उनका स्थान है। यानी कि ये ये जो लक्ष्मी है, ये ये हमारी माता हैं और माता जैसी ये लक्ष्मी का स्थान है। इसलिए अगर ये स्थान भी दूषित हो, हो जाने से घर में पति पत्नी किसी भी कॉर्नर में रहें, उनको संतान प्राप्ति में दिक्कत आ सकती है, तो ये स्थान दूषित नहीं होना चाहिए। इसलिए कोशिश करें कि अगर आपके पास जगह है तो घर के बुजुर्गों का कमरा यहाँ बनाएं, क्योंकि ये बुजुर्ग भी हमारे देवतुल्य हैं, भगवान शंकर और माता लक्ष्मी तुल्य हैं, संतान लक्ष्मी तुल्य हैं, तो उनका कमरा यहाँ बनाना चाहिए धर्म के हिसाब से और vastu के हिसाब से भी और साइंस के हिसाब से भी हमने समझ लिया। लेकिन अगर ईशान कोने में bedroom है हमारा ऑलरेडी और उसको हम लोग तोड़ नहीं सकते हैं, जैसा कि मैंने तोड़ फोड़ने के लिए हमेशा मना किया है, तो मैं आज आप उसको उसका vastu दोष निवारण बताने वाला हूं। तो बेड सबसे पहले देख लेते हैं कि बेड अगर है तो उसमें क्या होना चाहिए। बेड तीन तरफ से खुला हो, बेड के पीछे एक सिरहाना हो, दीवार हो, लकड़ी का बेड होना चाहिए। बेड वर्गाकार हो, आयताकार हो, वृत्ताकार ना हो। बेड के नीचे कोई स्टोरेज नहीं होना चाहिए, अगर है तो उसमें भारी सामान जैसे मेटल, धातु वगैरह ना रखें। क्या नहीं होना चाहिए? सोते समय कभी भी उत्तर दिशा में सिर करके ना सोएं। बेड दरवाजे के ठीक सामने नहीं होना चाहिए, अगर है तो उस पर हमेशा दरवाजे पर पर्दा करके रखें। बेड का रिफ्लेक्शन शीशा, मिरर या टीवी में नहीं होना चाहिए, अगर आ रहा है तो उस पर पर्दा डाल के रखिए। बेड के ऊपर कोई बीम ना हो, नहीं तो अननेसेसरी टेंशन होगा उसके नीचे सोने वाले को। तो अगर बीम आ रहा है तो उस पर एक फॉल सीलिंग करवा दें, उसको फॉल सीलिंग से ढक दीजिए। अब हम लोग समझते हैं कि बेड कहाँ रखना चाहिए। North-East का कमरा है, ईशान कोने का कमरा है, वहाँ पर सकारात्मक एनर्जी के लिए बेड का पोजीशन कहाँ होना चाहिए। तो ये मान लिया जाए हमारा एक कमरा है जिसमें ऊपर उत्तर है, नीचे दक्षिण है, राइट हैंड पर पूरब है और लेफ्ट हैंड पर पश्चिम है। तो इस कमरे का अगर vastu देखा जाए तो दक्षिण पश्चिम का ये जो कॉर्नर है ये vastu पुरुष का पैर है और ये भारी तत्व है। तो अगर आप यहाँ बेड लगाते हैं तो ये बहुत ही अच्छा माना जाएगा। तो हमेशा बेड कमरे के दक्षिण पश्चिम कॉर्नर में लगाइए। सोते समय कोशिश करें कि सिर दक्षिण की तरफ रखें और पति को पश्चिम की तरफ सोना चाहिए। इससे क्या होगा कि पति पत्नी में सामंजस्य बना रहेगा और छोटे मोटे बातों पर विवाद नहीं होगा। मान लिया जाए कि दक्षिण तरफ किसी का अलमारी बना है तो हम लोग एक और पोजीशन देख लेते हैं उसी कमरे में जिसमें ऊपर उत्तर है, नीचे दक्षिण है, राइट हैंड पर पूरब है और लेफ्ट हैंड पर पश्चिम है। तो आप पश्चिम की तरफ सिर करके सो सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि बेड कमरे के दक्षिण पश्चिम में ही हो। मैं बार बार बोल रहा हूं, दक्षिण पश्चिम vastu दोष निवारण के लिए बहुत ही जरूरी है। सोते समय सिर जो है वो पश्चिम की तरफ होना चाहिए। अब कुछ लोग मुझे बोलेंगे कि सर सिर पश्चिम की तरफ रहने से भगवान सूर्यदेव नाराज हो जाएंगे, लेकिन जब हम रात में सोते हैं तो भगवान सूर्यदेव पश्चिम रहते हैं, तो कभी नाराज नहीं होंगे वो। तो vastu के हिसाब से पश्चिम की तरफ सोना बिल्कुल खराब नहीं माना जाता, यह अच्छा माना जाता है, आप सो सकते हैं। पति को दक्षिण की तरफ सोना चाहिए, जैसा कि इस फोटोग्राफ में आप देख पा रहे हैं। अब हम लोग देख लेते हैं बेड कहाँ नहीं होना चाहिए। एक तो North-East का कमरा है, ऊपर से बेड का पोजीशन मैंने बताया vastu के हिसाब से दक्षिण पश्चिम होना चाहिए कमरे में। अगर पति पत्नी में झगड़े हो रहे हैं, छोटी छोटी बीमारियां हो रही हैं घरों में, तो कहीं आपका बेड दक्षिण पूर्व में तो नहीं लगा है। इससे क्या है कि पति पत्नी में कलह बढ़ेगा, छोटी छोटी बातों पर विवाद बढ़ेगा, उनमें मानसिक तनाव भी रहेगा और शारीरिक बीमारियां भी हो सकती हैं, संतान उत्पत्ति में भी प्रॉब्लम हो सकता है, प्रेगनेंसी होने के बाद, बाद भी उनकी जो है प्रेगनेंसी ठहर नहीं सकती है। तो यहाँ पर कभी भी बेड नहीं होना चाहिए, दक्षिण पूर्व में ना लगाएं, अगर है तो उसको वहां से शिफ्ट करके दक्षिण पश्चिम में लगाएं। उत्तर की तरफ तो कभी नहीं होना चाहिए, नहीं तो हृदय संबंधी, पेट संबंधी बीमारियां होने लगेगी, क्योंकि हमारा अर्थ एक मैग्नेट है, हमारा शरीर भी एक मैग्नेट है। उत्तर की तरफ सिर करने से अनिद्रा आती है, बहुत सारी बीमारियां भी आ सकती हैं। तो आपका बेड ऐसा नहीं होना चाहिए, हमेशा कोशिश करें। अब हम लोग देख लेते हैं कि ईशान कोण, जो कि जल तत्व का स्थान है, साइंस के हिसाब से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है, तो जल से कैसे vastu दोष निवारण करें। एक तो vastu दोष हमने निवारण बताया कि अपने बेड को आप शिफ्ट कीजिए। दूसरा निवारण मैं बता रहा हूं उसी कमरे में पॉजिटिव एनर्जी लाने के लिए।
आप एक मिट्टी के पात्र में गुलाब जल या गुलाब की पंखुड़ियाँ तोड़ के पानी में इत्र वाला जल रख सकते हैं। हर दिन सुबह में ये जल बदलें और पुराना जल किसी पौधे में डाल दें और ताजा गुलाब जल रखें। ये सौ वास्तु दोष का एक निवारण है दोस्तों, ये बहुत ही अच्छा वास्तु दोष निवारण है। इसको आप कहीं भी ईशान कोण में अप्लाई कर सकते हैं। ये bedroom ही नहीं, किसी प्लॉट का भी वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है उत्तर पूर्व में अगर आप एक मिट्टी के पात्र में, ध्यान रखें आपको जल मिट्टी के पात्र में ही रखना है, किसी प्लास्टिक या किसी अन्य धातु में नहीं रखना है। और इस जल को हो सके तो रोज चेंज करें, इस जल को फेंके नहीं, किसी पौधे में डाल दें तो ये बहुत ही अच्छा माना जाएगा। अब एक और हम देख लेते हैं उसी कमरे में कि वास्तु दोष कैसे निवारण कर सकते हैं, रोज क्वार्ट्ज से कैसे वास्तु दोष निवारण हो सकता है। दक्षिण पश्चिम का जो स्थान है वो भारी एलिमेंट है, हम लोग जानते हैं वास्तु के हिसाब से। अगर दक्षिण पश्चिम के स्थान पर अगर हम रोज क्वार्ट्ज का ये पत्थर दो ढाई सौ ग्राम अमेज़न पर भी मिलता है, अगर खरीद के दीवारों पर लगा लें, यहाँ जहाँ बेड है, बेड के पास जो टेबल रखा है उसके पास अगर एक जोड़ा अगर आप रोज क्वार्ट्ज रखते हैं तो ये बहुत ही अच्छा माना जाएगा। हमेशा जोड़े में इसको रखें, इससे क्या होगा कि दक्षिण पश्चिम का कॉर्नर आपका भारी बन जाएगा और दो ढाई सौ ग्राम का ये आप रख सकते हैं। इससे क्या होगा, अगर पति पत्नी में टकराव हो रहा है तो ये जो है भारी एलिमेंट आपके दक्षिण पश्चिम में लगने से उनमें प्यार बढ़ने लगेगा और उत्तर पूर्व के bedroom का जो प्रतिकूल वास्तु दोष है वो दूर हो जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। अब हम लोग समझते हैं कि कमरे के रंग से कैसे वास्तु दोष निवारण करें। अगर ईशान कोण का bedroom बना होना हुआ है तो क्या करना चाहिए। हमने हमेशा कहा है कि सफेद पीला रंग बहुत ही अच्छा माना जाता है। पीला लेमन, अगर नींबू जो पीला वाला है, सबसे उत्तम रंग है दीवारों के लिए। पीला जो है उत्तर पूर्व के रूम में वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत ही जरूरी है। जो लेमन, जो नींबू जो पीला वाला जो होता है वो बहुत जरूरी है। आप चाहें तो पर्दा बेडशीट का भी रंग पीला लेमन की तरह रख सकते हैं। तो ये वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत ही जरूरी है पीला पीला रंग जो है, चूंकि ये जुपिटर का स्थान है ईशान कोण। क्या नहीं होना चाहिए कभी भी डार्क कलर ना करें, काला कलर ना करें, लाल रंग तो कभी ना करें। हर जगह एक सा रंग भी ना करें। अब मैंने कहा पीला पीला बहुत ही अच्छा है, तो आपने छत में भी पीला कर दिया, बेडशीट भी पीला है, ऊपर नीचे दोनों पीला हो जाने से क्या होगा कि एक थोड़ी सी नकारात्मक हमारे चरित्र पर आना शुरू हो जाएगा। तो दीवारों को पीला से करें, छत को आप सफेद से कर सकते हैं, बेडशीट पर्दा उस समय आप पीला रख सकते हैं, तो मिक्स रूम कर सकते हैं। किसी को लाल पसंद है, आ, जैसे नए मैरिड कपल हैं वो बोलेंगे कि लाल तो प्रेम का रंग होता है, लेकिन प्रेम का तो रंग लाल है, लेकिन खून का भी रंग लाल है, इसे लाल एग्रेशन का भी रंग माना जाता है। अधिक मात्रा में लाल का इस्तेमाल करने से आपको चिड़चिड़ापन आ सकता है, आपस में मतभेद हो सकता है, एग्रेसिव झगड़े शुरू हो सकते हैं, छोटी छोटी बातों पर वाद विवाद हो सकता है। तो लाल रंग अगर रखना है तो थोड़ा बहुत रखें, आप जो है बॉर्डर बना सकते हैं लाल रंग का, या बेडशीट पर्दा रख सकते हैं लाल रंग का, लेकिन पीला रंग बहुत ही अच्छा माना जाएगा ईशान कोण के वास्तु दोष निवारण के लिए। अब पौधे से कैसे वास्तु दोष निवारण करें? मैंने बताया है कि पौधे जो है भगवान का दिया हुआ वो हमको वरदान है, जिससे हमको सकारात्मक एनर्जी मिलती है। अगर ईशान कोण में आपके पास अगर बालकनी है, कोई खुला जगह है, अगर आपका कमरा बड़ा है और दी और खिड़कियों के पास हल्का धूप आता है, तो आप जो है इनमें से कोई एक पौधा लगा सकते हैं। तुलसी तुलसी जी का पौधा लगा सकते हैं, एरिका पाम लगा सकते हैं, जेड प्लांट लगा सकते हैं, बम्बू प्लांट लगा सकते हैं, पीस लिली लगा सकते हैं, लिली प्लांट लगा सकते हैं, लेवेंडर लगा सकते हैं, जैस्मीन लगा सकते हैं और स्नेक प्लांट भी लगा सकते हैं। ये जो नव प्लांट हैं, नौ तरह के प्लांट हैं, उस उनमें से किसी एक प्लांट को आप जरूर लगाएँ ईशान कोण में। ये वास्तु दोष निवारण के लिए बहुत जरूरी है। पति पत्नी के झगड़े को दूर करने के लिए ये सारे प्लांट बहुत जरूरी हैं, आप जरूर लगाएँ। इससे नकारात्मक एनर्जी आपकी घर की सकारात्मक एनर्जी में बदल जाएगी। अब हम लोग देख लेते हैं कि ईशान कोण का जो bedroom है उसमें और क्या छोटी-छोटी हम लोग वास्तु जो है टिप्स करें जिससे उसका वास्तु दोष निवारण हो जाए। तो क्या होना चाहिए? अगर टीवी है, हीटर है तो दक्षिण पूर्व में रखें, अलमारी अगर है तो दक्षिण पश्चिम दीवार में लगे हो। राधा कृष्ण, हंसों का जोड़ा, हिमालय, शंख, बांसुरी, इनमें से किसी एक का फोटो जरूर लगाएँ, जिससे पति और पत्नी के बीच सामंजस्य और प्यार बढ़ता है। दक्षिण पश्चिम में फैमिली फोटो या कपल फोटो जरूर लगाएँ। पति पत्नी अपना फोटो लगाएँगे तो उनमें सामंजस्य बढ़ेगा। घड़ी पूर्व और उत्तर की दीवार पर लगाएँ तो उन आपका समय अच्छा आएगा, निगेटिव एनर्जी खत्म होगी। क्या नहीं होना चाहिए?
कभी भी अपने जो है bedroom में पूजा स्थान या अन्य भगवान का फोटो ना लगाए। वैसे तो ईशान का कोण कॉर्नर है, देवता का कॉर्नर माना गया है, लेकिन bedroom में ईशान कोण में के bedroom में अगर आपका पूजा स्थान है तो उसको घेर दें, उसको शिफ्ट कर दें, अपने bedroom में ना लगाएं। आक्रामक जानवर, कबूतर, युद्ध संबंधी फोटोग्राफ, पूर्वजों का फोटोग्राफ या सिंगल फोटोग्राफ ना लगाएं। या किसी सचिन तेंदुलकर किसी को पसंद है, उसने सचिन तेंदुलकर का सिंगल फोटोग्राफ लगा दिया, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आप सचिन का फोटोग्राफ कपल के साथ लगा सकते हैं, तो जोड़े में ही फोटो लगाएं। मैंने बताया कि बहुत सारे पौधे लगाएं। अब किसी को तुलसी जी का पौधा लगाना है तो वो कृत्रिम जो आर्टिफिशियल तुलसी जी का पौधा लगा लिया कमरे में, इससे दोस्तों और नकारात्मकता आ जाएगी, कभी ये काम ना करें। किसी को गुलाब का फूल पसंद है, वो बोलेगा ये तो प्रेम, प्रेम का स्वरूप है, लेकिन गुलाब के फूल में कांटा होता है, इसीलिए bedroom में गुलाब का फूल भी नहीं लगाना चाहिए, ना लगाएं। ईशान कोण को हमेशा साफ सुथरा रखना चाहिए, इसीलिए अगर मकड़ी का जाल या गंदगी है तो इससे जो है ईशान कोना दूषित होता है और सर्वनाश का कारण बन सकता है। जूठे बर्तन तो कभी bedroom में रखना नहीं चाहिए, खाना भी जूठे बर्तन में रख के खाना नहीं चाहिए। तो ये छोटे-छोटे vastu टिप्स हैं जो कि आपको bedroom में, ईशान कोण में अगर आपका bedroom है तो आपको करना चाहिए, vastu दोष निवारण हो, हो जाएगा। तो दोस्तों आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है लाइक करके, कमेंट करके जरूर बताएं। अपने दोस्तों अपने साथियों के साथ ये मेरा ये वीडियो शेयर करें, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका दिन शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।